देखिए कल जब सेंसेक्स की एक्सपायरी हुई तो एक्सपायरी में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, one of the highest recorded BSE turnover हुआ एंड ऑल दैट, वो कोई नहीं डिस्कस कर रहा था। सबसे ज़्यादा डिस्कशन एक चीज़ का था कि 67,000 CE का एक ऑप्शन चार रुपये से दो सौ चार रुपये चला गया, तो वो कैसे हो गया, सब लोगों के दिमाग में वही चीज़ चल रहा था एंड उसके ऊपर काफ़ी डिस्कशन डिबेट बहुत कुछ हो रहा था। तो मैं थोड़ा सा ना आज आपको बेसिकली लॉजिक समझा दूंगा। बेसिकली ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो है कि ये कैसे होता है और क्यों होता है और क्या कभी इस तरह के ट्रैप में आप भी फंस सकते हैं या कभी आपको इस ट्रैप में फ़ायदा होगा। क्योंकि देखिए कोई भी ट्रेड का दो साइड होता है, एक साइड लूजिंग साइड होता है, एक साइड विनिंग साइड होता है। जो विनिंग साइड में है वो तो बहुत खुश होगा क्योंकि उसको बैठे बैठे पैसे मिले हैं, बट जो लूजिंग साइड में है उनका ख़त्म हो जाता है कहानी, तो वो दिक्कत होती है। बट ठीक है, जान के रखिएगा सो दैट आपको थोड़ा ईजी होगा। तो देखिए उसमें दो चीज़ आपको जाननी ज़रूरी है। पहला चीज़ कि ओटीएम ऑप्शंस के बिहेवियर एक्सपायरी के दिन थोड़ा सा अलग होते हैं, यानी कि जैसे आप एट द मनी ऑप्शन में देख रहे होंगे तो वो धीरे धीरे प्रीमियम उसके डिके हो रहे होते हैं, बट जो बहुत ज़्यादा ओटीएम होते हैं स्पेशली राउंड नंबर वाले, उनका प्रीमियम उतना फास्ट डिके नहीं करता है। उसका रीज़न मैं आपको लॉजिक समझाता हूँ। देखिए मान लीजिए market sixty six thousand two hundred three hundred पे है, ठीक है। अब किसी को कॉल शॉर्ट करना है सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड का, सिक्स हंड्रेड का, सेवन हंड्रेड का, तो वो कहीं हेज बाई करेगा मार्जिन रिक्वायरमेंट कम करने के लिए। जनरली इंसान राउंड नंबर का स्ट्राइक प्राइस बाई करता है। ये Nifty के लिए भी होगा, सेंसेक्स के लिए भी होगा, bank nifty के लिए भी होगा, हर चीज़ में ये चीज़ होती है कि इंसान राउंड नंबर वाला स्ट्राइक प्राइस बाई करता है। तो उससे क्या होता है, राउंड नंबर वाला जो स्ट्राइक प्राइस बाई करता है इंसान, तो जो राउंड नंबर वाला स्ट्राइक प्राइस होता है या सिक्सटी सेवन थाउजेंड जैसा हो गया या सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड हो गया, उसके स्ट्राइक प्राइस में बाइंग होते रहेगी, बार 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 बाइंग होती रहेगी। क्यों? क्योंकि मेरे को हज़ार क्वांटिटी शॉर्ट करनी है तो ऐसा हो सकता है मैं पंद्रह सौ क्वांटिटी बाई कर लूँगा वहाँ पे। सेम चीज़ Nifty में होगा, मान लो मेरे को बीस हज़ार का कॉल शॉर्ट करना है तो मैं बीस हज़ार पाँच सौ का कॉल बाई कर रहा हूँ बार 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 बार। अब वो एक रुपये का प्रीमियम होगा, मैं जैसे बाई कर रहा हूँ तो वो एक रुपये में मैं बाई कर रहा हूँ, मैं जैसे और भी लोग बहुत लोग बाई कर रहे हैं। उससे होता क्या है कि उसमें बाइंग प्रेशर क्रिएट होता है, उसमें कभी भी प्रीमियम डीके बहुत फास्ट नहीं होता है, उनका प्रीमियम डीके हमेशा लास्ट के one hour one and half hour में होगा। तो काफ़ी ट्रेडर्स ऐसे हैं जो जानते हैं कि इसमें प्रीमियम डीके नहीं होने वाला, तो वो क्या करते हैं, आ, और ये बायर के लिए भी है सेलर के लिए भी है, ध्यान रखिएगा। वो क्या करते हैं कि बड़ी क्वांटिटी, मान लो पचास हज़ार क्वांटिटी, एक लाख क्वांटिटी ओटीएम ऑप्शन का बाई करके छोड़ दिया, चार रुपये में खरीद लिया या पाँच रुपये में खरीद लिया और वहाँ पे बाई करके पचास हज़ार क्वांटिटी रख दिए। उनके दिमाग में क्या रहता है, स्टॉप लॉस लगा देंगे चार रुपये का, प्रीमियम तो इसका टूटना नहीं है, अगर चार रुपये गया भी तो उस क्वांटिटी में लॉस हो जाएगा, और वो दो रुपये ऊपर का टारगेट लगा देते हैं, सिक्स पॉइंट नाइन फाइव लगा दिया, सेवन पॉइंट नाइन फाइव लगा दिया, लगा दिया, क्योंकि सब लोग हेज के लिए उसको बाई करने जाएंगे, जब बाई करने जाएंगे बाइंग मोमेंटम क्रिएट होगा, बाई डिफॉल्ट अगर हिट हो गया या बड़ी क्वांटिटी मेरा वहाँ ऊपर निकल गया तो मेरे को बैठे बैठे प्रॉफिट हो जाएगा, नहीं तो मेरा नीचे एक रुपया नीचे तो ऐसा लगा ही हुआ है। तो जनरली लोग इस तरीके से बिहेव करते हैं। अब होता क्या है इसमें प्रॉब्लम, पहले सेम चीज़ Nifty में भी हुआ करता था बहुत ज़्यादा, आ, लेकिन अब नहीं होता है Nifty में, क्योंकि Nifty ने जैसे एनएसई में भी जब ये सेम चीज़ होना चालू हो गया ना, बहुत सारे फ्री ट्रेड्स वगैरह होना चालू हो गए, तो एनएसई ने क्या किया, एक सर्कुलर निकाला। सर्कुलर में क्या दिया कि स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर अब नहीं लगेंगे, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए मैंने पाँच रुपये में बाई किया और मैंने चार रुपये का स्टॉप लॉस या थ्री पॉइंट नाइन फाइव का स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाया, तो एनएसई में कैसा है कि वो स्टॉप लॉस ऑर्डर आपको लिमिट पे लगाना पड़ेगा, यानी कि थ्री पॉइंट नाइन फाइव मतलब थ्री पॉइंट नाइन फाइव पे ही लगेगा। बीएसई का चूंकि डेरिवेटिव अभी नया है, उनको भी ज़्यादा एक्सपीरियंस अभी है नहीं उसका कि ये कैसे डील करेंगे क्या नहीं करेंगे, तो उसमें क्या हुआ उनके संग प्रॉब्लम कि उन्होंने वैसा अभी तक सर्कुलर नहीं निकाला है कि स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर आपका नहीं होना, मतलब स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर नहीं होना चाहिए, स्टॉप लॉस आप मतलब कैसा भी लगा सकते हो। वहाँ पे प्रॉब्लम क्या आया कि जैसे कल वाला जो दिन था, तो किसी ने मान लो चार रुपये पे स्टॉप लॉस लगा के रखा है, अब उसका जैसे ही चार रुपये गया तो उसका एल्गो जो बायर है अब वो सेलर बनेगा, ठीक है। तो अब वो क्या करेगा, हिट करेगा उसको सेल के साइड में, उसको मारने को, क्योंकि उसको अब एग्जिट करना है, ठीक है। जब वो एग्जिट करने जा रहा है तो वहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे ही वो एग्जिट करने जा रहा है उसको दिख रहा है कि कोई प्राइस, कोई क्वांटिटी बायर नहीं मिल रहा है, तो वो क्या कर रहा है, उसको दिख रहा है कि अच्छा ठीक है चलो वहाँ पे हम एग्जिट जैसे ही करने जाएं तो हमारा एग्जिट धीरे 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 हो रहा है वहाँ पे। अब जब सेलर साइड में है, ठीक है, जब सेलर साइड में है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, नीचे की तरफ प्राइस हिट होते जाएगा। तो आप लोगों ने कभी याद होगा आप लोगों को, Nifty में छः महीने पहले सात महीने पहले आपका सेलर साइड में एक स्टॉप लॉस हिट हुआ था। स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ था, कोई बड़ा क्वांटिटी बेचने जा रहा था एंड वो बेचते बेचते 200 का ऑप्शन चार रुपये तक भी उसने बेच दिया था एंड उसके बाद फिर प्राइस वहाँ से immediate within a second reverse होकर वापस दो सौ नौ, दो सौ आठ रुपये आ गया था। या याद होगा आप लोगों को फोर्टीन थाउजेंड सी का ये हुआ था Nifty में, किसी ने बाईस सौ का ऑप्शन बेच दिया था, बेचते गया बेचते गया बेचते गया और ढाई सौ करोड़ रुपए का उस ट्रेडर को लॉस हुआ था, वर्धमान कैपिटल का था शायद वो। तो वो चौदह हज़ार का ऑप्शन बाईस सौ रुपये होना चाहिए था, उसको बेचे जा रहा था बेचे जा रहा था एंड इतना क्वांटिटी बिक गया कि वो दो दो रुपये तीन तीन रुपये में बिक गया। तो तो वो चीज़ हुई थी। तो अब बेचने वाले साइड में तो क्या प्राइस नीचे की तरफ चला जाता है, तो सेलर जब बायर से सेलर बन रहे तब तो ठीक है, बट मान लो मैं सेलर हूँ और मैंने सोचा था दिन के बिगिनिंग में कि हाँ ठीक है मेरे को ये फ्री में पैसा मिलना है, क्योंकि अब मार्केट सिक्सटी सिक्स थाउजेंड पे हज़ार पॉइंट तो सेंसेक्स बहुत कम ही रैली करने का चांस है, तो ठीक है सिक्सटी सेवन थाउजेंड कॉल ऑप्शन मेरे लिए सेफ है, मैं बेच देता हूँ। मैं बेच के बैठ गया। अभी वो प्रीमियम अचानक से बढ़ते बढ़ते पाँच के बदले छः हो गया, सात हो गया। मैंने स्टॉप लॉस कहीं लगा के रखा है सात के आसपास। अब मेरा मार्केट ऑर्डर हिट हुआ, जैसे ही वहाँ पे मेरा मार्केट ऑर्डर हिट करना चालू किया, मेरे कारण क्या हुआ, वहाँ पे एक थोड़ा सा और बाइंग मोमेंटम, क्योंकि क्वांटिटी कम है अब, क्योंकि ऊपर के लेवल पे खरीदी कौन रहा है, सबको मालूम है कि वहाँ ठीक है वैल्यू नहीं है, तो ऊपर प्राइस शूट करना चालू किया। प्राइस शूट करते गया, जैसे ही मैंने स्क्वायर ऑफ किया अपना, मान लो मैंने दस हज़ार क्वान्टिटी स्क्वायर ऑफ किया, तो दस हज़ार क्वान्टिटी नेक्स्ट दो तीन रुपये तक भी हिट कर सकता है। अब जब वो दो तीन रुपये ऊपर जाएगा, सेवन के बदले एट गया, नाइन गया, टेन गया, टेन में किसी का स्टॉप लॉस लगा होगा, उसका स्टॉप लॉस हिट होना चालू होगा। अब वहाँ पे ऑर्डर्स नहीं है, तो वो ऑर्डर्स नहीं होंगे तो वो हिट करते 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 जितना ऊपर तक जाएगा उतना जाते जाएगा। एंड किसी का स्टॉप लॉस बीस रुपये भी हो सकता है, किसी का पच्चीस रुपये भी हो सकता है, सबका हिट करते जाएगा। एंड जब तक सारी क्वांटिटी एग्जिट नहीं होती तब तक वो शूट करते रहेगा। और इसी कारण क्या हुआ कि वो इतना बड़ा क्वांटिटी हिट हुआ है ऊपर में, सौ रुपया, दो सौ रुपया, दो सौ दस, दो सौ पाँच, दो सौ आठ रुपये तक में भी हिट हुआ है। अब किसी भी ट्रेड का दो साइड होता है, एक बायर साइड होता है, एक सेलर साइड होता है। अब जिसने दो सौ नौ रुपये में बेचा है वो तो चलो खुश होगा कि दो सौ नौ रुपये में बिका और वो इंस्टेंटली चार रुपये हो गया और फिर लास्ट में जीरो ही पे एंड हुआ। बट जिसने खरीदा है दो सौ नौ रुपये पे वो तो बेचारा ख़त्म, क्योंकि वो तो मोस्ट लाइकली था ऑप्शन सेलर जिसका स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ है उतना ऊपर जाके, तो वो तो बेचारा टेक्निकली ख़त्म हो गया। वहाँ पे दिक्कत है, ठीक है। अब ये आपको कैसे मिल सकता है, तो देखिए ये सब फालतू चीज़ों के चक्कर में मत रहिएगा कि हम इस तरीके से कमाएं। यस, ये जो राउंड नंबर के स्ट्राइक प्राइसेस होते हैं इनमें हमेशा एक्टिविटी ज़्यादा होती है, बायर साइड भी सेलर साइड भी। क्यों? जैसा मैंने लॉजिक आपको बताया था कि राउंड नंबर पर जनरली लोग हेज लगाते हैं, या फिर कितने लोग हैं राउंड नंबर को बेच देते हैं कि वो फ्री का पैसा है, तो उस हिसाब से अब जब आप बेचने जाते हो ना तो इसमें एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। तो ये ध्यान रखिएगा कि कोई अगर Freak Freak Trade एक्टिविटी हो रही होगी तो ये सब राउंड नंबर के नंबर्स में ही ज़्यादा हो रही होगी, और इनका प्रीमियम बिहेवियर आप ना नेक्स्ट एक दो दिन ना चेक करिएगा। सेम चीज़ आप फिर Nifty में करिए, Nifty में करिए, bank nifty में करिए, सब में चेक करिए, आपको ये दिखेगा कि इनके प्रीमियम जल्दी टूटते नहीं है। जो आपको दस बजे के आसपास प्रीमियम दिख गया ना, वो प्रीमियम हो सकता है कि डेढ़ दो बजे तक मेंटेन रहेगा, वो प्रीमियम टूटेगा नहीं, पाँच दस पैसा ऊपर नीचे हो सकता है, ऊपर होने के ज़्यादा चांसेस है, नीचे होने का चांसेस कम है। क्यों? क्योंकि वो बिहेवियर ही ऐसा बिहेव करता है। वहाँ पे ओटीएम में लोग हेज बाई कर रहे होते हैं। तो ये सबसे हम लोग को तो थोड़ा सावधान रहना चाहिए। और इससे एक लर्निंग और मिलती है कि कभी भी ना चिंडी चोर वाला ऑप्शन सेलिंग नहीं करना चाहिए, यानी कि चार रुपये पाँच रुपये वाला ऑप्शन बेच के बहुत ज़्यादा चांसेस है किसी एक दिन पचास रुपये में वो एग्जिट होगा एंड हमारा जितना प्रॉफिट बनाया हुआ है दस दिन पंद्रह दिन का एक संग वाइप आउट कर देगा। तो थोड़ा हमको भी अवॉइड करना चाहिए इस तरह के एग्रेसिव ट्रेड्स को। उल्टा एट द मनी में बेचेंगे दो सौ रुपये प्रीमियम मिल रहा है, अगर वो रिवर्स भी किया तो ढाई सौ रुपये में एग्जिट होगा, कुछ तो चांस रहेगा कि चलो ठीक है ढंग का एग्जिट मिले। लेकिन इस तरह का सिचुएशन हो गया तब तो ख़त्म ही हो जाएंगे ना। तो ठीक है। और इसमें किसी का भी ना अगर कोई बोलता है कि उसके कारण हुआ या इसके कारण हुआ, तो देखिए कोई जानबूझ के ना इस तरह का काम नहीं करता है, क्योंकि जब भी इस तरह कुछ काम होता है ना, एक्सचेंजेस का इन्वेस्टिगेशन होता है, सेबी का इन्वेस्टिगेशन होता है, एंड उनका जवाब देना बहुत भारी पड़ता है। पैसा बना हो या गया हो, वो दोनों को रगड़ देते हैं, ठीक है। तो लोग जनरली अवॉइड करते हैं इस तरह का कोई भी चीज़। क्यों? क्योंकि मालूम है कि जब सेबी का आएगा, एक्सचेंजेस का आएगा, जवाब देना मुश्किल हो जाएगा। तो आपके संग कभी ऐसा Freak Trade में फ़ायदा हुआ होगा तो बताइएगा ज़रूर।
हमेशा मैं से मेरे जैसे बेवकूफ़ लोग तो लूजिंग साइड में ही रहे हैं जब भी Freak Trade वगैरह हुआ है तो। हम कभी बेनिफिट साइड में शायद किस्मत उतना नहीं है कि फ्री वाला पैसा मिले, बट काफ़ी लोगों के संग होता है कि उनको फ्री वाला पैसा मिलता है। तो कभी आपको मिला हो तो ज़रूर बताइएगा और कोशिश करिएगा कि अभी कुछ दिन जब ऑप्शन प्रीमियम इतना कम चल रहे हैं तो ये दो रुपये, पाँच रुपये, सात रुपये वाला ऑप्शन बेचना बंद कर दें। क्यों? क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है, तो बिना मतलब का फंसेंगे तो दिक्कत होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।